वेल, तो क्या हो कि अगर आप लोगों को एक गेम में बुलाया जाए और वहां पर जाने के बाद आप लोगों को पर मिनट के हिसाब से पैसे दिए जाएं और वहां पर रहकर आप जितने चाहें उतने पैसे कमा सकते हो, मतलब कि वो जगह आपको अंबानी से भी ज्यादा अमीर बना सकती है। पर यह भी सही बात है कि हर चीज़ इतनी आसानी से तो नहीं मिलती, तो उस जगह पर रहने की भी कुछ प्रोज और कॉन्स थे जो कि आप लोग तो फेस नहीं कर सकते। पर आज हमारी कहानी के जो मुख्य किरदार होने वाले हैं उन्होंने ये सारी चीज़ें उसी गेम में फेस करी थी। तो चलिए अपनी बातों को आगे ना बढ़ाते हुए सीधा शुरू करते हैं कहानी के साथ। तो कहानी की शुरुआत में हम लोग जिनसू नाम के एक आदमी को देख पाते हैं जो कि अपने ऊपर चढ़ा कर्जा उतारने के लिए काफी तरह तरह के काम करा करता था। पर यह कर्जा उसके ऊपर इसी वजह से चढ़ा था क्योंकि उसने अपने एक हरामी दोस्त के ऊपर भरोसा करा था, जिसने उसको शेयर मार्केट का लालच देते हुए उससे उसके सारे पैसे ले लिए और जिनसू ने भी लालच में आकर और भी कर्जा लेकर पैसे दे दिए, जिसके बाद उसके ऊपर काफी सारा कर्जा तो हो गया पर उसका दोस्त सारे पैसे लेकर भाग गया। और अभी के समय पर जिनसू के ऊपर 900 मिलियन का कर्जा था। तब वो काफी ज्यादा परेशान हो जाता है और उसे ये बात भी पता चल गई थी कि वो कभी भी इतनी आसानी से कर्जे को नहीं चुका सकता। और यही सब सोचते हुए वो डिसाइड कर लेता है कि आज वो अपनी जिंदगी को खत्म कर देगा। अब वो एक ब्रिज के ऊपर से कूदकर अपनी जान देने ही वाला था कि तभी अचानक से ही उसके अकाउंट में कोई चार मिलियन वॉन डिपॉजिट कर देता है, जो देखने के बाद तो जिनसू की आंखें खुली की खुली रह गई थी। तभी अचानक से ही उसके सामने एक लीमो आकर खड़ी होती है और उसे अपने साथ चलने का इशारा करती है। तब वो लीमो जिनसू को अपने साथ एक थिएटर के बाहर लेकर चली जाती है, जहां पर अंदर जाने के बाद जिनसू को पता चलता है कि उसे the eight show में इनवाइट करा गया है, जिसके यही रूल्स लिखे हुए थे कि उसे उस जगह पर रहने के पैसे मिलेंगे। उसे वहां पर रहने के लिए किसी स्किल की जरूरत नहीं थी और वहां रहने के लिए उसे खाना भी दिया जाएगा। और जैसे जैसे टाइम बीतेगा वैसे वैसे प्राइज मनी भी बढ़ता जाएगा। साथ ही वहां पर यह बात भी लिखी हुई थी कि अगर गेम के दौरान कोई प्लेयर मारा जाता है तो उसी वक्त गेम को बंद कर दिया जाएगा, वरना गेम सिर्फ तभी खत्म होगी जब घड़ी में निर्धारित समय खत्म होगा। गेम चालू करने के लिए जिनसू को सामने रखे नंबर कार्ड में से एक कार्ड उठाना था और वही गेम के दौरान उसकी आईडी होने वाली थी। और अगर वो गेम को नहीं खेलना चाहता था तो वो साइड में रखे 20 मिलियन वॉन को लेकर वहां से जा सकता था। जिनसू शुरुआत में तो बहुत ज्यादा डर जाता है और डिसाइड करता है कि वो 20 मिलियन वॉन लेकर यहाँ से चला जाएगा, पर बाद में जब उसे रियलाइज होता है कि असली दुनिया में उसकी जिंदगी वैसे भी झंड है तो वो तीन नंबर का कार्ड लेकर गेम के अंदर चला जाता है। अब अंदर जाने पर उसे एक बहुत बड़ा हॉल दिखाई देता है जहां पर ज्यादातर चीजें नकली थी। उसके सामने एक बिल्डिंग थी जिसमें लगभग आठ फ्लोर थे, जो देखने के बाद जिनसू को कुछ भी समझ में नहीं आता, पर वो अपने कार्ड के नंबर के हिसाब से थर्ड फ्लोर पर चला जाता है। तब थर्ड फ्लोर के रूम में जाने पर उसे पता चलता है कि उसका रूम सिंपल सा था, जिसमें एक स्कोर बोर्ड, एक इंटरकॉम, कैमरास और विंडोज की जगह पर एक फेक स्क्रीन लगी हुई थी। मतलब कि ये जगह पूरी तरह से आइसोलेटेड थी और इसे यहाँ पर रहने के ही पैसे मिलने वाले थे। तो वहां पर उसे एक लिफ्ट दिखाई देती है जिसकी मदद से ही वो लोग शायद उस तक खाना पहुंचाने वाले थे। उसके अंदर अभी के समय पर एक यूनिफॉर्म रखी हुई थी और साथ ही एक रूल बुक भी रखी हुई थी।
अब उस बुक को पढ़ने पर जिनसू को पता चलता है कि उस जगह पर रहने के उसको हर मिनट तीस हजार वॉन मिलने वाले थे। साथ ही वो उसके रूम में लगे इंटरकॉम से कुछ भी ऑर्डर कर सकता था, मगर वो चीजें उसे एक स्पेशल प्राइस पर मिलने वाली थी और वो प्राइस उसके विनिंग प्राइस में से माइनस होने वाला था। साथ ही वो किसी भी कैमरा के साथ कोई भी छेड़छाड़ नहीं कर सकता, क्योंकि अगर वो ऐसा करता है तो उसके जीते गए मनी में से उसे सिर्फ आधा पैसा ही मिलेगा। अब ये सारी बातें जानने के बाद जिनसू वहां पर रखी यूनिफॉर्म को अपने कपड़ों से बदल लेता है, जिसके तुरंत बाद ही हर मिनट उसके स्कोर बोर्ड में तीस हजार वॉन क्रेडिट होना चालू हो गए थे, जिसको देखने के बाद जिनसू बहुत ज्यादा खुश था। अब इसी तरह से थोड़ी देर और बीत जाती है, पर थोड़ी देर बाद जिनसू को वहां पर नींद आने लग गई थी, मगर रूम में बहुत ज्यादा सर्दी थी, इसीलिए जिनसू एक स्लीपिंग बैग मंगवाने का डिसाइड करता है। फिर जब वो टेलीकॉम सर्विस में कॉल करता है तो उसे पता चलता है कि स्लीपिंग बैग की कीमत यहाँ पर बाहर की दुनिया से सौ गुना ज्यादा थी और बाकी सामान भी वहाँ पर बाहर की दुनिया से सौ गुना ज्यादा ही महंगा था, जो जानकर जिनसू बस यूज न्यूज़पेपर और कार्डबोर्ड को ऑर्डर कर कर उन पर ही सोने जाने लगता है। अब उसको वॉशरूम जाने की जरूरत पड़ती है, तब उसके लिए वो एक खाली बिस्लरी की बोतल को ऑर्डर करता है। अब अगले दिन जब उसकी आंख खुलती है तो उसे बाहर से और भी प्लेयर्स की आवाज आ रही थी, जो सुनने के बाद जब वो बाहर जाता है तो उसे वहां पर और भी काफी सारे लोग मिलते हैं जो कि अलग-अलग फ्लोर पर रहा करते थे। अब वो सब एक दूसरे को देखने के बाद बहुत ज्यादा खुश थे, पर किसी को भी ये बात समझ नहीं आ रही थी कि आखिरकार उन लोगों को वहां पर लेकर कौन आया था। अब वहां पर सभी लोग इन सभी चीजों के बारे में बहुत ज्यादा सीरियसली डिस्कस कर रहे थे, पर वहां पर हम लोग एट फ्लोर को देख पाते हैं जो कि एक लड़की थी और उसे किसी भी चीज से कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा था। वो बहुत ज्यादा खुश थी और इधर उधर एंजॉय कर रही थी। तब ये लोग वहां पर एक टाइमर को देखते हैं जो कि 35 घंटे पर सेट था और उसे देखने के बाद इन लोगों को समझ आ जाता है कि जब ये टाइमर खत्म होगा उसी वक्त पर ये गेम भी खत्म हो जाएगा। अब उस टाइमर के पास भी एक इंटरकॉम लगा हुआ था, जिसे देखकर ये लोग समझ जाते हैं कि ये लोग यहाँ से भी अपनी ज़रूरत के सामान को ऑर्डर कर सकते थे, पर इन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि आखिरकार अगर ये यहाँ से मंगाएंगे तो इनको कितने प्राइस पर वो सारी चीज़ें पड़ेंगी। सब लोग इस बारे में डिस्कस कर रहे थे कि उसी वक्त सिक्स फ्लोर वहां पर से एक सिगरेट के पैकेट को मंगा लेता है और जैसे ही वहां पर सिगरेट का पैकेट आता है वैसे ही सभी लोग देखते हैं कि टाइमर में से दो मिनट माइनस हो गए थे। इसका मतलब यही था कि यहाँ पर जो भी सामान मंगाया जाता था उसका प्राइस टाइम था। तब सभी लोग डिसाइड करते हैं कि वो वहां से सिर्फ बहुत ज्यादा जरूरत की चीजें ही मंगाएंगे, इसीलिए सबसे पहले वो वहां पर से कुछ बाल्टियां मंगाते हैं और कुछ टॉयलेट पेपर, ताकि वो उनकी मदद से हल्के हो सके। जिसके बाद उन्होंने कुछ सैनिटरी पैड को ऑर्डर कर दिया था और भी कुछ जरूरत की चीजों को। अब सब लोग हल्के तो हो चुके थे, पर किसी को भी खाने के लिए एक दाना तक नहीं मिला था, इसीलिए सभी लोग काफी ज्यादा परेशान होने लगते हैं। पर यहाँ पर एट्थ फ्लोर बताती है कि उसके कमरे में रात में बारह डब्बे खाना आया था, तब उसने उसमें से थोड़ा थोड़ा सा चखा, पर बाद में वो सारा खाना अपने पास ही रख लिया। जो सुनकर सब लोग समझ जाते हैं कि उनके कमरे में जो लिफ्ट लगी हुई है वो एक दूसरे के कमरे से कनेक्टेड है। सबसे पहले खाना एट्थ फ्लोर के पास आया था, वो अपने हिस्से का खाना ले लेती और उसके बाद वो लिफ्ट सेवन फ्लोर पर चली जाती, जिसके बाद ऐसे ही वो सिक्स फ्लोर पर आती और धीरे धीरे करके बाकी सभी फ्लोर पर भी खाना पहुंच जाता।
पर क्योंकि उस वक्त तक एट्थ फ्लोर को कुछ भी पता नहीं था और उसने सारा खाना ले लिया था, इसीलिए ही वो लिफ्ट पिछली रात किसी के भी रूम में नहीं गई थी। तब सभी लोग एट्थ फ्लोर से उसके कमरे में सबको लेकर जाने को बोलते हैं ताकि वहाँ पर जाकर वो खाने को खा सके। अब एट्थ फ्लोर के कमरे में आने के बाद सभी लोगों की आँखें बड़ी बड़ी हो गई थी, क्योंकि असल में एट्थ फ्लोर का कमरा बहुत ज़्यादा बड़ा था और साथ ही उसे एक मिनट के तीन लाख चालीस हज़ार वॉन मिला करते थे। और तब जाकर सबको समझ आता है कि हर फ्लोर पर सबको अलग अलग अमाउंट मिलता था। फ़र्स्ट फ्लोर को बस हर मिनट के दस हज़ार वॉन मिलते थे और एट्थ फ्लोर को तीन लाख चालीस हज़ार वॉन। सब बस अब यही बात सोचने लगते हैं कि शायद उन्हें सबसे पहले ही सबसे बड़ा नंबर चूज़ करना चाहिए था। पर अभी आगे सब लोग खाना खाते हैं और एक्स्ट्रा खाने को रख देते हैं ताकि अगर बाद में किसी को भूख लगे तो वो उस खाने को खा सके। अब शाम में जब सभी लोग खाना खा रहे थे तभी फ्लोर वहाँ पर मौजूद नहीं थी, इसीलिए फोर्थ फ्लोर उसको बुलाने के लिए जाती है। लेकिन जैसे ही वो हॉल में पहुँचती है तब वो बहुत ज़ोर से चिल्लाती है, जिसके चिल्लाने की आवाज़ को सुनकर बाकी सब भी वहाँ पर पहुँच गए थे। वहाँ पर एट्थ फ्लोर ने हॉल के इंटरकॉम से बहुत सारे कपड़े और मेकअप का सामान मंगवा लिया था और गेम को अब खत्म होने में सिर्फ़ पंद्रह मिनट ही बाकी थे, जो देखने के बाद सभी प्लेयर उसके ऊपर गुस्सा करने लगते हैं, क्योंकि अब उन्हें पंद्रह मिनट बाद बस उतने ही पैसे लेकर वहाँ से जाना पड़ेगा जितना अमाउंट उन्हें अब तक मिला था। पर एट्थ फ्लोर सबको बताती है कि उसे पता है कि कैसे टाइमर के टाइम को बढ़ाया जा सकता है, जो सुनने के बाद सभी लोग बहुत ज़्यादा शौक थे। तब यहाँ पर एट्थ फ्लोर सबको बताती है कि अगर वो सीढ़ियाँ चढ़ेंगे तो उनका टाइम वापस से बढ़ जाएगा। अब ये बात जानने के बाद किसी को भी उसकी बातों पर भरोसा नहीं हो रहा था, पर क्योंकि उनके पास कोई और रास्ता था भी नहीं, इसीलिए वो तुरंत ही सीढ़ियाँ चढ़ना उतरना चालू कर देते हैं। उसमें फ़र्स्ट फ्लोर को सबसे ज़्यादा दिक्कत आ रही थी क्योंकि वो एक पैर से अपाहिज था। पंद्रह मिनट तक वो लोग लगातार भागते रहते हैं, फिर पंद्रह मिनट तक भागने के बाद वो लोग वापस से जब टाइमर को देखते हैं तो उसमें उन्हें चौबीस घंटे का टाइम वापस से मिल गया था। और तब जाकर सबकी जान में जान आती है। साथ ही वो लोग बहुत ज़्यादा खुश भी थे, क्योंकि उन्हें अब टाइमर को बढ़ाने के बारे में पता चल गया था। इसका मतलब यही था कि वो जब तक चाहते इस जगह पर रुककर पैसे कमा सकते थे। अब ये लोग इसी तरह से रोज सीढ़ियों पर भागना चालू कर देते हैं, जिसके बाद इन्हें टाइम तो मिल रहा था, पर धीरे धीरे कर कर टाइम की वैल्यू खत्म होती जा रही थी और ये लोग बहुत ज़्यादा भाग भी रहे थे तो इन्हें बहुत ज़्यादा थकान भी हो जाती थी। इसीलिए वो लोग चार चार के ग्रुप में डिवाइड हो जाती हैं और डिसाइड करते हैं कि एक दिन अगर एक ग्रुप भागेगा तो दूसरा ग्रुप उस दिन आराम करेगा, जिसके बाद जब दूसरा ग्रुप भागेगा तो पहले ग्रुप को आराम करने का टाइम मिल जाएगा। अब जिस ग्रुप में एट्थ और सिक्स फ्लोर थे, उसी ग्रुप में फ़र्स्ट फ्लोर भी था और क्योंकि वो हैंडीकैप था और उसे सीढ़ियाँ चढ़ने उतरने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी, इसीलिए सिक्स फ्लोर उसे बहुत बुरी तरह से मारता है, जो देखने के बाद सेकंड फ्लोर को बहुत ज़्यादा गुस्सा आती है और वो यहाँ पर सिक्स फ्लोर से लड़ाई करने लगती है। लेकिन बाद में ये डिसाइड होता है कि सेकंड फ्लोर या फ़र्स्ट फ्लोर की जगह भी भागेगी। इसका मतलब यही था कि उसे लगातार छह के छह दिन भागना था, पर यह देखने के बाद थर्ड फ्लोर मतलब हमारे जिंसू को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, इसीलिए वो डिसाइड करता है कि कभी कभी वो भी सेकंड फ्लोर की जगह भाग लिया करेगा। इसी तरह से कुछ दिन और बीत जाते हैं और इनके सामने आती है एक और बड़ी मुसीबत। इन सभी लोगों के कमरे में धीरे धीरे करके टॉयलेट वेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, इसीलिए वहाँ पर रहना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता था। तब फ़र्स्ट फ्लोर डिसाइड करता है कि वो सभी लोगों का टॉयलेट वेस्ट अपने कमरे में रखेगा, क्योंकि वो भागकर टाइम बढ़ाने में भी मदद नहीं कर रहा था।
जिस पर बाकी सब भी एग्री कर जाती हैं और वो लोग सारे के सारे टॉयलेट वेस्ट को फ़र्स्ट फ्लोर के रूम में भेज देती हैं और वहाँ पर बहुत ज़्यादा गंदगी हो जाती है, जिसके थोड़ी दिनों बाद हम लोग देख पाते हैं कि अब इन लोगों को पहले के मुकाबले दौड़ने पर बहुत कम समय मिल रहा था। साथ ही रोज दौड़ने की वजह से उन लोगों की हालत बहुत ज़्यादा खराब हो गई थी। तब एक दिन फोर्थ फ्लोर को दौरे पड़ने लगते हैं और सभी लोग उसे उठा के तुरंत ही हॉल की डिलीवरी एज के पास आते हैं। तब वो वहाँ के इंटरकॉम से एक दवाई को मंगाना चाहते थे, पर सिक्स फ्लोर उसके लिए साफ़ इनकार करने लगता है, क्योंकि इससे काफ़ी ज़्यादा टाइम चला जाता और इन लोगों को अब पहले के मुकाबले कम टाइम भी मिल रहा था। सेकंड फ्लोर को इस बात पे बहुत ज़्यादा गुस्सा आती है और वो तुरंत ही सिक्स फ्लोर से लड़ाई करने लगती है। इन दोनों के बीच में बहुत खतरनाक लड़ाई होती है और हम लोग देखते हैं कि वहाँ पर 40 घंटे का टाइम इन्हें एक बारी में मिल गया था। तब जाकर सेवन्थ फ्लोर को समझ आता है कि असल में टाइम सीढ़ियाँ चढ़ने से नहीं बढ़ता। यहाँ पर बहुत सारे कैमरा लगे हुए थे और अगर इन्हें टाइम बढ़ाना था तो इन्हें उन लोगों को एंटरटेन करना पड़ेगा जो इन्हें लगातार देख रहे थे। और अभी जो सेकंड और सिक्स फ्लोर के बीच में लड़ाई हुई, वो देखने के बाद उन लोगों को मज़ा आया और इसीलिए उन्होंने 40 घंटे उन्हें दे दिए। पर ये सब जानने के बाद सभी लोग और ज़्यादा परेशान होने लगते हैं, क्योंकि इससे सेकंड और सिक्स फ्लोर को दोनों को ही बहुत ज़्यादा चोटें आई थी। इससे सभी लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे, क्योंकि उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि आखिरकार वो ऐसा क्या करें, जिससे उन्हें देखने वालों को काफ़ी ज़्यादा मज़ा आए और वो उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दें। तब बाद में वो लोग डिसाइड करते हैं कि वो लोग एक टैलेंट शो को ऑर्गेनाइज करेंगे और अपने अंदर का टैलेंट उन लोगों को दिखाएँगे ताकि वो लोग उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा घंटे दे सकें। तब सबसे पहले सेवन्थ फ्लोर अपनी नाक से बांसुरी बजाकर सबको हैरान कर देता है और उन्हें सीधा 20 घंटे मिल जाते हैं। अब क्योंकि उन्हें एक बारी में बहुत सारा टाइम मिल गया था और वो टाइम आज के लिए इनफ था, इसीलिए वो ये फैसला करते हैं कि आज वो सबसे पहले ये डिसाइड करेंगे कि उन्हें उस जगह पर कितने दिनों तक रहना है। जिसके हिसाब से ही वो आगे चलकर अपने टाइम को बढ़ाने वाले थे, क्योंकि कोई भी उस जगह पर पूरी ज़िंदगी रहकर बस पैसे ही नहीं कमाना चाहता था, वो उन्हें बाहर जाकर असली दुनिया में उड़ाना भी चाहता था। वो लोग ये फैसला फ़र्स्ट फ्लोर के हाथ में छोड़ते हैं, क्योंकि एक तो वो हैंडीकैप था, साथ ही उसे वहाँ पर रहने के सबसे कम पैसे मिलते थे। तब वहाँ पर फ़र्स्ट फ्लोर सबको बताता है कि उसे वहाँ पर रहकर लगभग एक बिलियन वॉन कमाने हैं। जिसके लिए उसे हर मिनट दस हज़ार वॉन के हिसाब से पिछहत्तर दिन वहाँ पर रहना पड़ेगा। अब इस बात को जानने के बाद सभी लोग इस बात के लिए मान जाते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं इससे उनका भी फ़ायदा होने वाला था। सब लोग पिछहत्तर दिन कमाने के लिए सोचने लगते हैं कि वो लोग अपने कौन कौन से टैलेंट को दिखाएँगे। तब यहाँ पर जिंसू बहुत ज़्यादा परेशान था, क्योंकि उसके अंदर कोई भी टैलेंट नहीं था। तब फिफ्थ फ्लोर सबसे पहले वहाँ पर जाकर एक बहुत अच्छा गाना गाती है, जिससे उन्हें सीधा दस घंटे मिल जाते हैं, जिसके बाद बारी आती है सिक्स फ्लोर की और वो सीधा वहाँ पर तोड़फोड़ मचाना चालू कर देता है और लोगों को अपनी ताकत दिखाता है, जिससे उसे सीधा पंद्रह घंटे मिल गए थे। सेकंड फ्लोर भी बिल्कुल वैसा ही करती है। उसने वहाँ पर टाइल्स के साथ साथ वुडन ब्लॉक्स को भी तोड़ा था, जिससे उसे सत्रह घंटे मिल जाते हैं, पर उसके हाथ में चोट भी लग गई थी।
अब जब बारी फोर्थ फ्लोर की आती है तो वो वहाँ पर एक बहुत बेकार गाना गाती है, जिसकी वजह से उसे बस एक घंटे मिले थे, पर बाद में जब वो फिसल कर नीचे गिरती है तो उसे पाँच घंटे और मिल जाते हैं। अब बारी थी जिनसू की, जो वहाँ पर डरते हुए डांस करके दिखाता है, जो सच में बहुत ज़्यादा बकवास था, इसीलिए उसको बस सत्रह मिनट्स मिलते हैं और सभी लोग उसका मजाक बनाने लगते हैं। अब सिर्फ फर्स्ट फ्लोर और एट्थ फ्लोर ही बचे थे। तब फर्स्ट फ्लोर पहले जाने का फैसला करता है और वहां पर एक जोकर का परफॉर्मेंस करता है, जिसे देखने के बाद सभी लोग बहुत ज्यादा खुश हो गए थे और इसीलिए वहां पर उसको सीधा तीस घंटे मिल जाते हैं। अब बस एट्थ फ्लोर रह गई थी। अपनी बारी आने पर वो कोई भी टैलेंट नहीं दिखाती, वो बस सिक्स फ्लोर को अपने साथ खींचकर अपने रूम में लेकर चली जाती है और उसके साथ इंटीमेट होती है, जिससे सीधा उन्हें 69 घंटे मिल गए थे। अब किसी को ये बात समझ में नहीं आ रही थी कि सिक्स फ्लोर और एट्थ फ्लोर के इंटीमेट होने पर उन लोगों को 69 घंटे क्यों मिले। अब अगर आप लोगों को इस बारे में कुछ पता हो तो आप लोग इस बारे में कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अब क्योंकि उन्हें टाइम बढ़ाने के काम के बारे में पता चल गया था और उन्हें भागने की ज़रूरत नहीं थी, इसीलिए सब इस बात को डिसाइड करते हैं कि वो फर्स्ट फ्लोर के रूम से सारे टॉयलेट वेस्ट को निकाल लेंगे और बाद में वोटिंग करेंगे, फिर जिसको सबसे ज़्यादा वोट मिलेंगे वही सबके टॉयलेट वेस्ट को संभालेगा। अब वोटिंग के पहले ही सभी लोगों ने डिसाइड कर लिया था कि वो लोग एट्थ फ्लोर को वोट देंगे, क्योंकि उसका रूम सबसे ज़्यादा बड़ा था और वो सबकी टॉयलेट वेस्ट को आराम से संभाल सकती थी। और बिल्कुल ऐसा ही होता है, जब वोटिंग होती है तो सबसे ज़्यादा वोट एट्थ फ्लोर को ही मिलते हैं। पर वो इस काम को करने से साफ इनकार कर देती है, जिससे सब लोग उस पर भड़क जाते हैं और उनकी उससे बहसबाजी हो जाती है। लेकिन ये बहसबाजी बाकी सबको बहुत ज़्यादा महंगी पड़ती है, क्योंकि अब एट्थ फ्लोर ने उनके पास खाना भेजना बंद कर दिया था। इसी तरह कुछ दिन और बीत जाती हैं। एट्थ फ्लोर खुद को अपने रूम में लॉक कर लेती है और अब वो नीचे भी नहीं आती, जो देखने के बाद सभी लोगों को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, पर वो कुछ भी नहीं कर सकते थे। सेकंड फ्लोर डिसाइड करती है कि वो टाइमर का सारा टाइम खत्म कर देगी ताकि वो इस गेम से बाहर निकलकर खाना खा पाए, पर वहां पर उसे फर्स्ट फ्लोर रोक देता है क्योंकि उसे एक बिलियन वॉन की बहुत ज्यादा जरूरत थी। और अब सबकी इस हालत को देखते हुए थर्ड फ्लोर डिसाइड करता है कि वो सबके टॉयलेट वेस्ट को अपने रूम में रख लेगा। इस बात को सुनने के बाद सभी लोग बहुत ज्यादा खुश होते हैं और फोर्थ फ्लोर भी डिसाइड करती है कि वो भी थर्ड फ्लोर की मदद करेगी। अब क्योंकि ये चीज़ डिसाइड हो चुकी थी, इसीलिए सब एट्थ फ्लोर के पास जाकर उससे माफ़ी मांगते हैं और वो भी उन्हें माफ़ करती हुई खाना खाने के लिए दे देती है। अब ये लोग आगे टाइम बढ़ाने के लिए डिसाइड करते हैं कि ये लोग किंग गेम खेलेंगे, जिसमें जो भी किंग बनता था वो सामने वाले प्लेयर से कुछ भी करवा सकता था। साथ ही उन्होंने पनिशमेंट भी रखी थी कि अगर कोई भी किंग की बात को नहीं मानेगा तो वो लोग उसे टेजर गन की मदद से शॉक देंगे। अब पहले राउंड में जब एट्थ फ्लोर किंग बनती है तो वो सेकंड फ्लोर और सिक्स फ्लोर को लड़ाई करने के लिए बोलती है, जिस पर बाकी सभी तो एग्री नहीं थे, पर बाद में एट्थ फ्लोर उन्हें पनिशमेंट की धमकी देकर चुप करवा देती है। तो पहले तो सेकंड फ्लोर सिक्स फ्लोर को बहुत बुरी तरह से मारती है, पर बाद में उसके हाथ में दर्द होने लगता है क्योंकि वुडन ब्लॉक को तोड़ते हुए उसके हाथ में चोट लग गई थी। और इसी बात का फायदा उठाते हुए सिक्स फ्लोर सेकंड फ्लोर को बहुत बुरी तरह से मारने लगता है और उसके पूरे चेहरे को सुझा देता है। और अब सिक्स फ्लोर सेकंड फ्लोर को जान से मारने ही वाला था कि तभी वहां पर सभी लोग उसे किसी तरह से रोकते हैं, पर इस लड़ाई के उन्हें सीधा चालीस घंटे मिल गए थे।
अब सेकंड फ्लोर की ये हालत देखने के बाद सबने डिसाइड कर लिया था कि आगे से गेम में कोई भी लड़ाई नहीं होगी। पर बाद में हम लोग बाकी गेम्स के दौरान देखते हैं कि सिर्फ़ नंबर चार और नंबर आठ ही किंग बन रहे थे और वो लोग अजीबोगरीब हरकतें करवाया करते थे, जिससे सभी लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी। जिससे सेवन फ्लोर समझ गया था कि ज़रूर गेम में कुछ काला है, इसीलिए रात में वो फोर्थ फ्लोर के ऊपर नज़र रखता है और देखता है कि फोर्थ फ्लोर हर बार किंग की बॉल पर जाकर एक ग्लू को लगा दिया करती थी, जिससे जब एट्थ फ्लोर या फिर फोर्थ फ्लोर उस बॉल को छूते थे तो उन्हें पता चल जाता था कि किंग की बॉल कौन सी है। तब सेवन फ्लोर फोर्थ फ्लोर को धमकाता है कि अगर उसने आगे से ऐसी कोई भी हरकत करी तो वो बाकी सबको इस बारे में बता देगा, इसीलिए फोर्थ फ्लोर उस बार चीटिंग नहीं कर पाती और कोई और जाकर किंग बनता है। और अब गेम खेलने के दौरान एट्थ फ्लोर हार गई थी। इसका मतलब यही था कि उसे बिजली का झटका लगने वाला था। पर जैसे ही उसे बिजली का झटका लगने वाला होता है, वैसे ही हम लोग देखते हैं कि सिक्स फ्लोर सेवन फ्लोर के ऊपर अटैक कर देता है। और सिक्स फ्लोर ने ऐसा इसीलिए करा था क्योंकि एट्थ फ्लोर का वो एक तरह से गुलाम बन गया था और एट्थ फ्लोर उसकी बहुत सारी चीज़ों को मंगवा दिया करती थी। जिसे देखने के बाद सभी लोग बहुत ज़्यादा शौक थे। पर यहाँ पर अब सिक्स फ्लोर डिसाइड करता है कि आगे से वो एट्थ फ्लोर, फोर्थ फ्लोर कोई भी काम नहीं करेंगे। साथ ही वो सेवन फ्लोर को भी अपनी टीम में आने का ऑफ़र दे देता है। तब सेवन फ्लोर भी डिसाइड करता है कि वो उनकी टीम में चला जाएगा। और अब इसका मतलब यही था कि अब जितने भी घंटे कमाने थे वो बस second floor, first floor, third floor और साथ ही फिफ्थ फ्लोर को कमाने थे। इस बात को जानने के बाद first floor, second floor, third floor और फिफ्थ फ्लोर बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे और क्योंकि वो इस बात को जानते थे कि अगर वो एट्थ फ्लोर की बात को नहीं मानेंगे तो वो उन्हें खाना नहीं देगी, इसीलिए ना चाहते हुए भी उन्हें उनकी बात को मानना पड़ता है। और अब गेम को और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए सिक्स फ्लोर एक और रूल को ऐड कर देता है कि अगर उन लोगों को बराबर खाना और पानी चाहिए तो उन लोगों को एक जने के हिसाब से रोज नौ घंटे कमाने होंगे, तब जाकर उन्हें तीन कॉइन मिलेंगे, जिससे एक कॉइन में वो पानी और दो कॉइन में वो खाना खरीद सकते थे। ये जानने के बाद तो उन लोगों की हालत और ज़्यादा खराब हो गई थी, पर क्योंकि वो कुछ भी नहीं कर सकते थे इसलिए वो इस चीज़ पर भी एग्री हो जाते हैं। अब वो लोग उस बात से परेशान थे ही कि तभी सिक्स फ्लोर एक और नए रूल को ऐड कर देता है कि जो भी उस गेम को जीतेगा वो तो सेफ़ रहेगा, मगर बाकी तीन जो फ़र्स्ट पोजीशन नहीं ला पाएँगे उन्हें बांध कर एक गोले में बिठा दिया जाएगा और जो बंदा फ़र्स्ट पोजीशन लेकर आएगा उसे एक बैट देकर उसकी आँखों में पट्टी बाँध दी जाएगी और उन तीनों में से किसी एक को हिट करवाया जाएगा। ये बात जानने के बाद सबका खून खोल रहा था, मगर वो कुछ भी नहीं कर सकते थे और अब पहला गेम भी चालू हो जाता है, जिसमें फ़र्स्ट, सेकंड, थर्ड और फिफ्थ फ्लोर को अपनी बॉडी का एक पार्ट चुनना था। जैसे ही वो बॉडी का एक एक पार्ट चुनते हैं, वैसे ही सिक्स फ्लोर उनके उस पार्ट को बाँध देता है। अब उनके पार्ट्स को बांधने के बाद सिक्स फ्लोर उन्हें छुपने के लिए बोल देता है, जिसके बाद वो लोग छुपने के लिए चले जाते हैं और जैसे जैसे सिक्स फ्लोर उन्हें ढूंढता जा रहा था वैसे वैसे वो उन्हें बहुत बुरी तरह से मार रहा था। जिनसू भी इस बात से बहुत ज़्यादा डरा हुआ था, पर सिक्स फ्लोर उसे सबसे लास्ट में फाइंड आउट करता है और अपने वादे के मुताबिक उसे नहीं मारता, क्योंकि जिनसू ही आज इस गेम का विनर था।
अब बाकी सबको एक गोले में बिठाने के बाद जिंसू की आंखों में पट्टी बांध दी गई थी, साथ ही उसके हाथ में एक बैट को दे दिया गया था। आगे जब जिंसू बैट को घुमाता है तो वो बैट जाकर सीधा फर्स्ट फ्लोर के चेहरे पर लगता है, जिससे फर्स्ट फ्लोर के चेहरे से बहुत ज्यादा खून निकल रहा था। पर सिक्स फ्लोर और एट्थ फ्लोर इस चीज को देखकर बहुत ज्यादा खुश होते हैं। तब जिंसू फर्स्ट फ्लोर से माफी मांगने लगता है और फर्स्ट फ्लोर भी उसकी गलती ना होने पर उसे माफ कर देता है। तब हम लोग देखते हैं कि उन्होंने आज टोटल 26 घंटे कमाए थे और इसीलिए उन्हें 9 कॉइन मिलने वाले थे। लेकिन वहां पर अब सिक्स फ्लोर के द्वारा एक और ट्विस्ट को ऐड कर दिया जाता है। सबको एक पेपर दिया जाने वाला था और उन्हें उस पर 1 से 3 तक का कोई भी नंबर लिखना था, पर अगर सबके लिखे गए नंबर का टोटल 10 से ज्यादा आता तो उन लोगों को एक भी कॉइन नहीं मिलता, और अगर टोटल करने के बाद 9 से कम आता तो जिसने जो नंबर लिखा होता उसको उतने ही कॉइन मिलते। ये बात जानने के बाद सब लोग और ज्यादा परेशान हो गए थे। वो समझ गए थे कि सिक्स फ्लोर उन्हें जानबूझकर परेशान कर रहा है ताकि गेम को देखने वाले लोग उसे ज्यादा से ज्यादा घंटे दे सकें। जिंसू बहुत ज्यादा सोचने लगता है, उसे समझ में नहीं आ रहा था कि उसे कौन सा नंबर लिखना चाहिए। तब वो बहुत ज्यादा दिमाग लगाने के बाद सिर्फ एक नंबर लिखता है, जिसके बाद सबके नंबरों का टोटल सिर्फ 7 आया था। इसका मतलब यही था कि 3 जनों को 2-2 कॉइन मिलने वाले थे और जिंसू को सिर्फ एक कॉइन। और जैसा कि पहले डिसाइड हो चुका था कि वो एक कॉइन की मदद से सिर्फ पानी की बोतल खरीद सकते थे, इसीलिए जिंसू आज पानी पीकर ही सो जाता है। उसे रात में बहुत ज्यादा भूख तो लग रही थी, पर ना चाहते हुए भी उसे भूखा ही रहना पड़ता है। अब इसी तरह से उन लोगों के दिन कटने लगते हैं। वो इस जिंदगी से बहुत ज्यादा परेशान हो चुके थे और एट्थ फ्लोर और सिक्स फ्लोर उनके ऊपर रोज ही एक नया अत्याचार करा करते थे। और बहुत बार तो ऐसा होता था कि बहुत ज्यादा मेहनत करने के बावजूद भी नंबर 10 से ज्यादा आने पर उन लोगों को खाना नहीं मिलता था। इसीलिए ये लोग और ज्यादा परेशान होने लगते हैं और डिसाइड करते हैं कि इन्हें इसके बारे में जरूर कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। इसीलिए वो लोग रोज रात में गेम खत्म होने के बाद लिफ्ट के जरिए फर्स्ट फ्लोर के रूम में मिलने लगते हैं ताकि वहां पर मिलकर वो प्लान बना पाएं जिससे वो एट्थ फ्लोर और सिक्स फ्लोर से छुटकारा पा सकते थे। सेवन्थ फ्लोर को भी इस बारे में पता चल जाता है कि वो लोग छुप के कोई प्लान बना रहे हैं, पर वो जानबूझकर सिक्स फ्लोर और एट्थ फ्लोर को इस बारे में कुछ भी नहीं बताता क्योंकि वो जानता था कि सिक्स फ्लोर और एट्थ फ्लोर उन लोगों के साथ बहुत ज्यादा गलत कर रहे थे। अब उन लोगों का प्लान तैयार हो गया था और उसको एग्जीक्यूट करने का दिन भी आ गया था। तब प्लान को एग्जीक्यूट करने के लिए फर्स्ट फ्लोर बहुत जोर जोर से चिल्लाने लगता है कि उसके पेट में दर्द हो रहा है, और जैसे ही उसको चेक करने के लिए सिक्स फ्लोर वहां पर आता है, वैसे ही थर्ड फ्लोर और सेकंड फ्लोर उसके ऊपर बहुत बुरी तरह से अटैक कर देते हैं। पर सिक्स फ्लोर सच में बहुत ज्यादा पावरफुल था। वो थर्ड फ्लोर और सेकंड फ्लोर को बहुत बुरी तरह से मारता है और बाद में हालात अपने काबू से बाहर निकलने पर वो अपनी टेजर गन को निकाल लेता है। पर जैसे ही वो थर्ड फ्लोर के ऊपर शूट करने वाला था, वैसे ही उसे पता चलता है कि उसकी टेजर गन में तो बैटरी ही नहीं है। और ये शुभ काम किसी और ने नहीं बल्कि सेवन्थ फ्लोर ने करा था ताकि वो बाकी सभी लोगों की मदद कर पाए। जिसके बाद बाकी सब लोग तुरंत ही सिक्स फ्लोर और एट्थ फ्लोर को बंदी बना लेते हैं क्योंकि वो लोग उनके साथ बहुत ज्यादा अत्याचार करा करते थे।
अब बेशक से उन्होंने एट्थ फ्लोर, सिक्स फ्लोर और फोर्थ फ्लोर को बंदी बना लिया था, पर वो उनके ऊपर उनकी तरह टॉर्चर नहीं करा करते थे। वो उनका बहुत अच्छे से ध्यान रखते थे और साथ ही उन्होंने ये बात भी सोच ली थी कि अब वो टाइम को नहीं बढ़ाएंगे, वो गेम को ईमानदारी से खत्म होने देंगे, क्योंकि उनके हिसाब से वो बहुत सारा पैसा कमा चुके थे। अब फर्स्ट फ्लोर इस बात के लिए मान तो जाता है, पर अभी तक उसके वन बिलियन वॉन कंप्लीट नहीं हुए थे, इसीलिए सब लोग डिसाइड करते हैं कि जब वो लोग वहां से निकल जाएंगे तो वो अपने पैसे में से थोड़ा-थोड़ा पैसा फर्स्ट फ्लोर को दे देंगे ताकि उसके वन बिलियन वॉन कंप्लीट हो जाएं। जब तक उन लोगों का टाइम खत्म हो रहा था तब तक फिफ्थ फ्लोर बाकी सभी बंधे हुए प्लेयर्स का ध्यान रखने लगती है, क्योंकि वो जानती थी कि उन लोगों को भी केयर की जरूरत है और रियल लाइफ में वो वैसे भी एक डॉक्टर थी। अब इसी तरह कुछ दिन और बीत जाते हैं और सभी लोग इस बार बहुत ज्यादा खुश थे, क्योंकि इनके गेम को खत्म होने में सिर्फ 26 घंटे बाकी रह गए थे और इसका मतलब यही था कि अगले दिन गेम खत्म होने वाला था। और इसीलिए आज का खाना पीना खाने के बाद वो लोग खुशी से सोने के लिए चले जाते हैं, क्योंकि अब कुछ ही समय में गेम खत्म होने वाला था। पर अगले दिन जब वो लोग वापस से टाइमर को देखते हैं तो उसमें 45 घंटे और बढ़ गए थे। इसका मतलब यही था कि जरूर किसी न किसी प्लेयर ने कुछ करा था जिसकी वजह से ही टाइम बढ़ा था। ये सब देखने के बाद सेकंड फ्लोर तुरंत ही सभी बंधे हुए प्लेयर्स के पास जाती है और उसे पता चलता है कि फोर्थ फ्लोर का एक दांत किसी ने तोड़ दिया था। साथ ही सिक्स फ्लोर के भी पैर के नाखूनों को किसी ने बेरहमी के साथ उखाड़ दिया था, जिसके बारे में ना तो सिक्स फ्लोर को कुछ खबर थी और ना ही फोर्थ फ्लोर को। सेकंड फ्लोर को इस बात पर बहुत ज्यादा गुस्सा आता है, पर उसे समझ में नहीं आ रहा था कि आखिरकार गुनहगार कौन है और इसी गुस्से के चलते वो तुरंत ही सभी लोगों को उनके कमरे में लॉक कर देती है और उसने बाहर से चेन लगा दी थी ताकि कोई भी बाहर ना आ पाए और गेम आराम से खत्म हो जाए। उसने बस फिफ्थ फ्लोर को खुला छोड़ा था ताकि वो बाकी सबका ध्यान रख सके। फिफ्थ फ्लोर भी इस काम को बहुत अच्छे से कर रही होती है, पर जब भी वो एट्थ फ्लोर और सिक्स फ्लोर के पास जाया करती थी तो उसे बहुत ज्यादा बुरा लगता था। उसे पता था कि सेकंड फ्लोर इन लोगों से बहुत ज्यादा दुश्मनी मानती है और कभी भी इन लोगों को जान से मार सकती है। और अब जब ये बात सिक्स फ्लोर को समझ आती है कि फिफ्थ फ्लोर उनके बारे में इतना ज्यादा सोचती है तो वो तुरंत ही फिफ्थ फ्लोर को अपनी बातों में फंसाने की कोशिश करने लगता है और ऐसे प्रिटेंड करता है जैसे सेकंड फ्लोर उसको जान से मारने आने वाली हो। और ये सब जानने के बाद फिफ्थ फ्लोर तुरंत ही उसके हाथ को खोल देती है। तब वो सबसे पहले तो फिफ्थ फ्लोर करता है और बाद में बाहर जाने के बाद फोर्थ फ्लोर और एट्थ फ्लोर को फ्री करवा देता है। और बाद में उन लोगों ने फिर से उन सभी लोगों के ऊपर कब्जा कर लिया था जिनको उन्होंने पहले अपना बंदी बनाया हुआ था, और इस बार उन्होंने सेवन फ्लोर को भी नहीं बख्शा था। अब क्योंकि सिक्स फ्लोर ये बात भी जानना चाहता था कि उसके पैर के नाखून किसने उखाड़े हैं, इसीलिए वो उन लोगों को धमकाने लगता है, पर कोई भी उसकी बात का जवाब नहीं दे रहा था। और इसी बात से गुस्सा होते हुए वो हॉल में लगे इंटरकॉम की मदद से एक गन को ऑर्डर कर देता है, लेकिन अभी भी गुनहगार अपना मुंह नहीं खोलता, जो देखने के बाद सिक्स फ्लोर बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाता है और तुरंत ही सेवन फ्लोर के पास जाकर उसकी जांघ में शूट कर देता है, जो देखने के बाद जिनसू बहुत ज्यादा डर गया था। और वो यहाँ पर सिक्स फ्लोर को एक रास्ता बताता है कि वो इंटरकॉम की मदद से उस समय की सीसीटीवी फुटेज को भी खरीद सकता है जब उसके नाखून उखाड़े गए थे।
और अब सीसीटीवी फुटेज देखने के बाद सिक्स फ्लोर को ये बात पता चलती है कि उसके पैर के नाखून और फोर्थ फ्लोर के दांत को किसी और ने नहीं, बल्कि फ़र्स्ट फ्लोर ने उखाड़ा था, क्योंकि उसे उनके ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रही थी और वो उसके हैंडीकैप होने का बहुत ज़्यादा मज़ाक बनाते थे। और न केवल उसने सिक्स फ्लोर के पैर के नाखूनों को उखाड़ा था, बल्कि उसने उसके चेहरे पर टॉयलेट भी करी थी, जो जानने के बाद सिक्स फ्लोर को और ज़्यादा गुस्सा आती है और वो तुरंत ही गन लेकर सीधा फ़र्स्ट फ्लोर के पास जाने लगता है, क्योंकि अब वो किसी भी हालत में उसे जान से मारने वाला था। लेकिन एट फ्लोर जो नहीं चाहती थी कि गेम अब जल्दी से खत्म हो, इसीलिए वो सिक्स फ्लोर के ऊपर टेजर गन से अटैक कर देती है, जिससे सिक्स फ्लोर सीढ़ियों से नीचे गिर जाता है और उसकी सारी हड्डियाँ टूट जाती हैं। और क्योंकि सिक्स फ्लोर ने पहले ही सभी लोगों को बाँध रखा था, इसीलिए एट्थ फ्लोर को और ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती और वो तुरंत ही बाकी सभी लोगों को उनके कमरे में फिकवा देती है। उसने डिसाइड कर लिया था कि अब वो किसी भी हालत में गेम को जल्दी से खत्म नहीं होने देगी। उसने फोर्थ फ्लोर और फिफ्थ फ्लोर को ही खुला छोड़ा हुआ था। फोर्थ फ्लोर को इसलिए क्योंकि फोर्थ फ्लोर उसकी चमची थी और फिफ्थ फ्लोर को इसलिए क्योंकि फिफ्थ फ्लोर में इतनी हिम्मत थी ही नहीं कि वो एट्थ फ्लोर के खिलाफ चली जाए। तब गेम में और ज़्यादा टाइम कमाने के लिए एट्थ फ्लोर सबको टॉर्चर करवाना चालू कर देती है। उसने सभी लोगों को चेयर से बांधकर उनकी आँखों की पलकें लॉक करवा दी थी ताकि वो लोग कभी सो ही ना पाए। साथ ही उसने सभी लोगों के रूम का लाइव सीसीटीवी फुटेज भी खरीद दिया था ताकि अगर कोई छूट भी जाए तो एट्थ फ्लोर को उस बारे में पहले ही खबर लग जाए। उसके साथ बस फोर्थ फ्लोर ही थी जो कि मज़े में थी। तब फोर्थ फ्लोर जब एक दिन सबको खाना खिलाने के बाद फ़र्स्ट फ्लोर के पास जाती है तो उसे पता चलता है कि फ़र्स्ट फ्लोर गेम में आखिरकार एक बिलियन वॉन ही क्यों कमाना चाहता था। असल में उस गेम में एक बिलियन वॉन से अपने रूम को चेंज करा जा सकता था, जिसके बारे में फ़र्स्ट फ्लोर को पहले दिन ही पता चल गया था और अब आगे वो इस बारे में फोर्थ फ्लोर को बताने के बाद फोर्थ फ्लोर को उसे छुड़वाने में मदद करने को बोलता है और बदले में वो उससे वादा करता है कि जैसे ही वो छूट जाएगा तो रूम चेंज करने के बाद वो फोर्थ फ्लोर को एट्थ फ्लोर का रूम दे देगा, जिसके बाद वो खुद फोर्थ फ्लोर के रूम में रह लेगा। इस पर फोर्थ फ्लोर भी मान जाती है क्योंकि उसे एट्थ फ्लोर का रूम लेकर बहुत सारे पैसे कमाने थे, साथ ही उसे वो वाला फ्लोर बहुत अच्छा भी लगता था। तब वो फिफ्थ फ्लोर के पास जाकर उसे भी अपने प्लान में शामिल कर लेती है और उसके बाद वो अपने प्लान को एग्जीक्यूट करने के बारे में सोचने लगते हैं। तब शुरुआत में सब कुछ उनके प्लान के अकॉर्डिंग होने लगता है। हम लोग देखते हैं कि फोर्थ फ्लोर एट्थ फ्लोर का ध्यान भटकाते हुए उसे गोल्फ खेलने के लिए हॉल में लेकर चली जाती है और फोर्थ फ्लोर पीछे से सभी लोगों को छुड़वाने की कोशिश करने लगती है। आज एट्थ फ्लोर को फोर्थ फ्लोर का बर्ताव कुछ अजीब सा लग रहा था। तभी उसका कुत्ता कुकू ऊपर की तरफ़ भौंकने लगता है और एट्थ फ्लोर ऊपर जाती है, जहाँ जाने के बाद उसने सब कुछ देख लिया था, पर अभी वो कुछ रिएक्ट कर पाती कि उससे पहले ही फोर्थ फ्लोर उसके ऊपर गोल्फ स्टिक से हमला करती हुई उसे बेहोश कर देती है। अब फ्री होने के बाद सब लोग बहुत ज़्यादा खुश थे, मगर फिफ्थ फ्लोर को अभी भी शांति नहीं मिली थी और वो अपने बदला लेने के चक्कर में गुस्से में सिक्स फ्लोर के पास जाकर उसका ऑपरेशन करती हुई उसे एक ट्रांसजेंडर बना देती है। तब फ़र्स्ट फ्लोर भी सबको रूम चेंज करने के बारे में बता देता है। अब वैसे तो सभी लोग अपने रूम में बहुत ज़्यादा खुश थे, इसीलिए वो फ़र्स्ट फ्लोर को बोलते हैं कि तुम ही अपना रूम चेंज कर लो।
लेकिन जैसे ही फर्स्ट फ्लोर रूम चेंज करने के लिए वन बिलियन वॉन पे करता है, तब उसके सामने बस एक मेन्यू आता है जिसका प्राइस ही वन बिलियन वॉन था और उस मेन्यू में रूम के असली प्राइस लिखे हुए थे जो कि असल में बहुत ज्यादा थे, जो देखकर फर्स्ट फ्लोर बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है। अब फर्स्ट फ्लोर का दुख देखने के बाद तो मुझे भी दुख हुआ था, क्योंकि ये तो वही बात हो गई कि खाया पिया कुछ नहीं और गिलास तोड़ा बारह आना। अब सब लोग फर्स्ट फ्लोर की किस्मत को देखने के बाद बहुत ज्यादा परेशान तो थे, पर उन्होंने डिसाइड कर लिया था कि अब वो ज्यादा देर तक यहाँ पर नहीं रुकेंगे, क्योंकि उन्हें बाहर जाकर अपनी और भी चीजों को संभालना था। और तब जाकर हमें पता चलता है कि आखिरकार वो लोग वहाँ पर क्यों आए थे। तब सबसे पहले हम लोग फर्स्ट फ्लोर की कहानी के बारे में जान पाते हैं, जो असल में पहले एक सर्कस में काम करा करता था और वहां पर लोगों को उसका काम बहुत ज्यादा पसंद आता था। पर एक दिन अचानक से उसकी बेटी की तबीयत खराब हो गई और उसके ऑपरेशन में बहुत सारे पैसे लगने वाले थे, लेकिन उसके पास उतने पैसे नहीं हो पाए और उसने डिसाइड करा कि वो सुसाइड कर लेगा। पर सुसाइड करने से पहले ही उसके सामने एक लिमोजिन आकर खड़ी हो गई, जो कि उसे यहाँ पर लेकर आ गई। आगे हम लोग सेकंड फ्लोर की कहानी को भी देख पाते हैं और हमें पता चलता है कि सेकंड फ्लोर असल में एक कराटे चैंपियन थी और उसके दोस्त को एक दिन फाइट के दौरान बहुत बुरी चोट लग गई थी, जिसके इलाज के लिए ही उसे पैसे जमा करने थे। और एक दिन जब उसके सामने लिमोजिन आई तो उसे वो यहाँ पर लेकर आ गई। थर्ड फ्लोर यानी कि जिंसू की कहानी के बारे में तो हमें पता ही है कि उसे अपने सारे कर्जे को उतारना था, क्योंकि उसका दोस्त उसके पैसे लेकर भाग गया था। आगे हम लोग फोर्थ फ्लोर की कहानी को देखते हैं कि असल में बचपन से ही वो एक के पॉप स्टार बनना चाहती थी, पर उसे पैसों की बहुत ज्यादा जरूरत थी, इसीलिए वो एक पार्किंग में काम करने लग गई। जिसके बाद एक दिन उसके दोस्त उससे मिले और उसका बहुत ज्यादा मजाक बनाया, जिसके चलते ही उसने डिसाइड करा कि वो बहुत ज्यादा पैसे कमाएगी। तभी उसके सामने एक व्हाइट कलर की लिमोजिन आई जो कि उसे यहाँ पर लेकर आ गई। तब हम लोग फिफ्थ फ्लोर की बातों से जान पाते हैं कि असल में वो एक बहुत अच्छी डॉक्टर थी और उसका पति भी एक बहुत अच्छा डॉक्टर था। पर एक दिन जब वो एक बार में गई तो वहां पर एक आदमी ने उससे मदद मांगी जिसको कुछ पैसों की जरूरत थी, और क्योंकि फिफ्थ फ्लोर बहुत ज्यादा दयावान थी इसीलिए उसने उस आदमी की मदद करने का डिसाइड करा। और बाद में उस आदमी ने फिफ्थ फ्लोर की अच्छाई का फायदा उठाते हुए उसे पूरी तरह से लूट लिया और फिफ्थ फ्लोर को कर्जा लेकर भी उसे पैसे देने पड़े और उसी कर्जे को उतारने के लिए वो पैसे कमाने यहाँ पर आई थी। आगे हमें सिक्स फ्लोर की कहानी के बारे में भी बताया जाता है कि वो असल में एक बहुत पॉपुलर बेसबॉल प्लेयर हुआ करता था, लेकिन उसके एरोगेंट नेचर की वजह से उसी टीम से निकाल दिया जाता है, जिसके बाद वो एज अ सिक्योरिटी गार्ड एक शॉप पर काम करने लगता है। पर वहां पर एक दिन जब उसके फैंस उससे मिलने के लिए आते हैं तो शॉप के ओनर को ये चीज़ बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, इसीलिए वो सिक्स फ्लोर को बहुत बुरा भला बोलता है। पर सिक्स फ्लोर से ये चीज़ बर्दाश्त नहीं होती और वो उस आदमी को बहुत बुरी तरह से मारकर वहां से निकल जाता है। पर क्योंकि सिक्स फ्लोर के ऊपर बहुत ज्यादा कर्जा भी था इसीलिए वो यहाँ पर आया था। तब सेवन फ्लोर की स्टोरी से हमें पता चलता है कि असल में वो एक स्क्रिप्ट राइटर था, पर डायरेक्टर हमेशा उसकी स्क्रिप्ट को रिजेक्ट कर दिया करते थे क्योंकि वो बिल्कुल भी इंटरेस्टिंग स्टोरी नहीं बना पा रहा था।
फिर एक दिन उसके सामने लिमोजिन आई जो कि उसे यहाँ पर लेकर आ गई। फिर फाइनली हम लोग एट्थ फ्लोर की स्टोरी को भी देख पाते हैं, जो कि एक आर्ट गैलरी के सामने जस्टिन बीबर के गाने गाकर पैसे कमाया करती थी। लेकिन वहाँ के लोगों को जस्टिन बीबर का बेबी बेबी सॉन्ग पसंद नहीं आता और वो लोग उससे मरून फाइव का एनिमल सॉन्ग गाने के लिए कहने लगते हैं और इसी वजह से वहाँ से उसको निकाल दिया जाता है और बाद में एट्थ फ्लोर डिसाइड करती है कि वो उस आर्ट गैलरी वालों से बदला जरूर लेगी। और तभी उसे भी एक दिन लिमोजिन दिखाई देती है जो कि उसे यहाँ पर लेकर आ जाती है। खैर प्रेजेंट टाइम में हम लोग देख पाते हैं कि सबने ये चीज डिसाइड कर ली थी कि अब वो किसी भी हालत में आगे गेम को कंटिन्यू नहीं करेंगे, पर फर्स्ट फ्लोर को इस बात पर गुस्सा आती है और वो सबको गन पॉइंट पर ले लेता है। वो यहाँ पर रहकर किसी भी हालत में ज्यादा से ज्यादा पैसे कमाना चाहता था, इसीलिए वो डिसाइड करता है कि अब वो अकेले ही टाइम को बढ़ाएगा, जिसके लिए वो एक शो की तैयारी करने लगता है। पर उससे पहले उसने सभी लोगों को बांध दिया था ताकि कोई भी उसके शो में अड़चन ना बन पाए। तब वो वहां पर एक बहुत बेहतरीन शो करता है, पर शो के दौरान जब वो एक रस्सी के ऊपर कुछ करतब कर रहा था तभी अचानक से ही उसका पैर फिसलता है और वो नीचे जल रही आग में जाकर गिर जाता है, जो देखकर जिनसू रोते हुए किसी तरह से अपने हाथ को फ्री करवाता है और बाकी सबको फ्री करवाने के बाद फर्स्ट फ्लोर की मदद करने के लिए जाने लगता है। लेकिन फर्स्ट फ्लोर का शो देखने के बाद गेम के ऑनर को बहुत ज्यादा मजा आया था और वो तुरंत ही इन लोगों को 1500 घंटे दे देता है, जो देखने के बाद जिनसू तुरंत ही इंटरकॉम के पास जाता है और सोना चांदी मंगाने लगता है, क्योंकि 1500 घंटे तक वो कभी भी यहाँ पर नहीं रह सकता था। लेकिन इतनी सारी चीजें मंगवाने के बावजूद भी टाइम पर ज्यादा खास असर नहीं पड़ा था, जो देखकर जिनसू तुरंत ही गुस्से में गन को उठाता है और वहां पर मौजूद सभी सीसीटीवी कैमरा को फोड़ने लगता है, क्योंकि वो समझ गया था कि अगर होस्ट गेम को देख ही नहीं पाएगा तो वो तुरंत ही गेम को बंद कर देगा। और बिल्कुल ऐसा ही होता है, जैसे ही सारे सीसीटीवी कैमरा फूटते हैं वैसे ही वहां पर मौजूद गेट खुल जाता है और गेम भी पूरी तरह से खत्म हो गया था। पर वहां पर हम लोग देखते हैं कि उस वक्त तक फर्स्ट फ्लोर भी मर चुका था, जो देखने के बाद सब लोग बहुत ज्यादा रो रहे थे। पर जिनसू अभी बाहर जाता है तो उसे एक टेबल के ऊपर एक एनवेलप रखा हुआ दिखाई देता है, जिस पर लिखा हुआ था कि उन्होंने जितना भी अमाउंट जीता है वो सारा का सारा अमाउंट उनके अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा और गेम में पार्टिसिपेट करने के लिए धन्यवाद। सब गेम खत्म होने के बाद बहुत ज्यादा खुश तो थे, पर उन्हें फर्स्ट फ्लोर की मौत का बहुत ज्यादा दुख था। पर अभी वो सब वहां से चले जाती हैं और कुछ दिनों बाद हम लोग देखते हैं कि जिनसू फर्स्ट फ्लोर की याद में एक फ्यूनरल को अरेंज करता है, पर उस फ्यूनरल में बस फोर्थ फ्लोर, फिफ्थ फ्लोर और सेकंड फ्लोर ही उससे मिलने के लिए आए थे। तब वहां पर हम लोग उन लोगों की बातों से जान पाते हैं कि असल में एट्थ फ्लोर ने उस आर्ट गैलरी से अपना बदला ले लिया था, क्योंकि उसने जो पैसे उस गेम में जीते थे उससे उसने एक प्लेन खरीदा और बाद में उस आर्ट गैलरी के ऊपर अटैक कर दिया, जिस वजह से वो अभी जेल में थी। सिक्स फ्लोर ने वहां पर बस फूलों को भेजा था और उसने बताया था कि वो अपनी लाइफ में आगे बढ़ चुका है। साथ ही यहाँ पर हमें सेवन फ्लोर के बारे में भी पता चलता है, जिसने अपना आधे से ज्यादा पैसा फर्स्ट फ्लोर की फैमिली को दे दिया था, साथ ही उसकी बेटी का भी इलाज करवा दिया था। अब ये बात जानकर कि सब लोग अपनी लाइफ में आगे बढ़ चुके हैं, जिनसू डिसाइड करता है कि वो भी अपनी लाइफ में कुछ बहुत अच्छा करेगा। अब सीरीज के फाइनल सीन में हम लोग सेवन फ्लोर को देखते हैं, जो कि एक डायरेक्टर के साथ बैठा हुआ था और उसने एट शो की ही स्टोरी लिखी थी, जिसमें उसने वो सारी घटनाएं लिखी हुई थी जो भी उसके साथ शो के दौरान हुई थी।
जो पढ़ने के बाद डायरेक्टर बहुत ज़्यादा खुश होता है और सेवन फ्लोर से बोलता है कि मुझे तो लगता है कि शायद तुम भी उस शो का हिस्सा थे। पर यहाँ पर यह बात सुनने के बाद सेवन फ्लोर के चेहरे की हवाइयाँ उड़ गई थी और वो बस इतना बोलता है कि मैं उस शो का हिस्सा नहीं था। और इसी के साथ ये सीरीज यहीं पर खत्म होती है। तो उम्मीद है कि एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी होगी। अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट करना और वीडियो को भी लाइक करना। मैं ऐसी ही और मजेदार एक्सप्लेनेशन वीडियोस लाता रहूंगा। खैर तब तक के लिए टाटा और गुड बाय।